हेलो कैसे हो सभी लोग अच्छा देखो कुछ कारण से बीटा वीडियो नहीं आ पा रहा था तो अब हम लोग अच्छे तरीके से थोला सा मैं चेंज करना चाहा रहा था कुछ ताकि आप लोगों को लिखने में प्राब्लम न हूँ है ना थोड़ी समस्याएं थी बेटर करने की हम लोग कोशिस कर रहा है थेक चलिए आज हम लोग चैप्टर फोर जो अपना जियोग्राफी है जियोग्राफी है उसका हम लोग चैप चैप्टर बन का नोट से मिल गया लेकिन टू और थ्री तो आप लोग टू और थ्री का इन दोनों के बारे में जो आप लोगों को शेलेवस भेजे हैं हम उसमें देखिए लेको यह बोर्ड एक्जा में दो और तीन नहीं इंक्लूड है आते नहीं है ठीक लेकिन ऐसा भी इनकी इंपोर्टेंस नहीं है प्रैक्टिकल जो आपके वह होते हैं क्या करते हैं चार्ट से रिलेटेड या मैप मैप वाले को जो कुश्चन होते हैं वह लेशन थर्ड से आते हैं उसके बारे में हम बताएंगा उसके लिए आपको घबराना नहीं ठीक है अभी फिलाल लोग है किसे सब कुछ देख रही तो आपको करना क्या है बेटेटा कि सिंपल जी सिंपल चीज है उन्हीं को देखना है सिंप्ली एक बार नोट टाउन करना है और उसके बाद पढ़ते रहना है ठीक चलिए स्टार्ट करते हैं अग्रिकल्चर अग्रिकल्चर है क्या बनाते हैं खाना बनाना और इंडस्ट्रीज के लिए इस एयुसे राम मेटेरियल view्स्टायेट गख़साम क्या सकते हैं जैसे मालिजी रबभर हैं इंडस्ट्रीज है अब rubber इंड़स्ट्री है अब इस rubber से आगे हम पढ़ेंगे इस rubber से different type के product हम बनाएंगे ठीक जेसे टायर बना देंगे फिर spouse बना देने अपने लिए हणन और different typeस पहांसे बना इंगे तो rubber हमारा क्या है raw material लेकिन जो tire अलग जगा बनेगा और मासूस अलग जगा बनेगा तो इसकी लिए हम rubber produce कहाँ से लगवर plantation इसके लिए आगे हम बताएंगे लेकिन अपको यह समझना है कि यह होता क्या ह्ट तो इसकी definition आपको write कर लेनी है इसकी definition आपको learn लेनी देखिए है अ डिखने में हा है तो बताया ना, खाना बनाने के लिए जो एक्टिविटी हम लोग करते हैं, अपने खाना बना कर खाने के लिए, and raw material किसके लिए, industries, it is a primary activity which produces the food, we eat and raw material for industries, ठीक, चलिए, आगे चलते हैं, next, next क्या है, हम जानते हैं, बता, अपनी जो country है, जो इंडिया है, वो क्या है, एक्री कंच अग्री कल्चरल कंटरी, क्यों, क्यों इसको बोलते हैं, अग्री कल्चरल कंटरी, देखो, क्या रीजन है, इसके पीछे, इसके पीछे, रीजन यह है, बता, कि जो अपनी 60% से ज़्यादा की population हैं, खेती पर डिपन्ड होती है, खेती करने वाले लोग अपनी इंडिया में ज़्यादा है, इसी कारण से इंडिया को अग्री कल्चरल कंटरी कहते हैं, इस सब जो पॉइंट हम लिक रहे हैं, इसको भी आपको नोट करना है, पहले यह जो लिखा हुआ इसको नोट करना है, फिर जो हम पॉइंट लिखा हैं, इसको नोट करना है, देखो, इसको डिफ इंडिया में है वो क्या करने के लिए है वो जो हमारी agricultural activity है खेती से related काम है उसमें इंगेज है इसलिए इंडिया को agricultural country कहा जाता है ठेक आगे चलते हैं types of forming next types of forming types of forming में तीन तरीके से forming है पहली primitive substance forming दूसरा intensive substance forming तीसरा commercial forming तीनों को एक एक करके देखेंगे primitive का मतलब क्या थोड़ा बहुत समझ लेता है primitive का मतलब जो पुरानी खेती बाड़ी होती जिसमें खाद बीज और जो खाद और जो नई techniques होते हैं जैसे टेक्टर का इस्तिमाल और कोई जो जैसे हर्विश्टर होगर है इस समें हम लोग यूज कर रहे हैं इन सब चीजों का इ इसमें नहीं होता था किसमें सब्सिटेंस primitive substance फर्म यानि ओल्ड तरीका है पुराना मैथेड है और यह बहुत बड़े skill में नहीं होता था ये छोटे skill में होता था कम मतलब चीजों के लिए कम मतलब अपने ही उगाओ और अपने ही खाओ ऐसा वाला system था इनका यानि इस तर forming होती है जिसका नाम होता है slash and burn slash and burn forming यह क्या है इस forming के बारे में हमको समझने जैसे इसको नोट कर लिजएगा slash and burn आपको क्या करना है हम जानते है slash and burn burning होती क्या है देखो हम जानते हैं अच्छे तरीके से कि जो खेत होता हमरा जैसे यह खेत है इस पर मालीजे कुछ घासे उगाई अभी इन घासों को हमने क्या क्या जला दिया जला दिया तो यह राक बन जाएगी फिर अब राक बन गई तो यह fertile कर देगी land को फिर हम यहाँ पर खेती कर लेंगे यहाँ पर हमने क्या किया खेती कर लिया अब यह तब तक खेती करेंगे जहां जब तक इसकी जो fertility है जाओ जो भूमी है वो खतम न हो जाती खतम न हो जाती तब तक हम इसको करेंगे उससे पहले नहीं छोड़ेंगे ठीक है इसलिए हम इसको बोलते हैं कि slice and burn forming यह primitive substance forming का एक तरीके का टाइप है पुराना method ही use करके करते हैं इसको ज़्यादा वो नहीं है समझने वाली बात है आपको इसलिए बताए कि थोड़ा सा आप लोग देख लिजेगा ठीक है चलिए next आगे देखते हैं लोग चलो यह दो लोग भी देए दो नोग लेखते हैं intensive substance forming में कुछ नहीं बता यह intensive substance forming यह आपको हम बता देते हैं देखो हमने primitive substance forming में हमने आपको क्या बताया इसमें हमने आपको बताया था कि जो पुराने तोर तरीके हैं उससे खेदी करते हैं लेकिन इसमें क्या है इसमें पुराने तोर तरीके से नहीं कुछ नए जोसे फर्टिलाइजर का यूज करते हैं फर्टिलाइजर का यूज करते हैं ठीक है और दूसरा कि इसमें जो मतलब नए ट्रैक्टर ये सब का इस्तेमाल भी थोड़ा बहुत करते हैं और बहुत लार्ज स्केल पर नहीं थोड़ा बहुत जो खा करना और उसके बाद खा करके और थोड़ा बहुत बेचने की काम जो आजा वही हमारा क्या है करने के लिए इंटेंसिव सबस्टेंस वार्मिंग देखो एक जीज आप अप। आप समझे तिसरा कमर्सियल वार्मिंग के बारें में आपको अगुंता रहा है अदि हो बहुत लाज स्केल करने हैं उसको क्या करते हैं commercial farm इसे different type के plant लगा दिते हैं जैसे tea का है न फिर rubber का भी आपको बताया था फिर यह और इन सबुझाज का हम आप्य और टी और नबर का plantation करते हैं और इसमें बटा जो नई techniques होती हैं जैसे tractor का इस्तेमाल है न और अच्छा पैसा ज़्यादा लगा करके इन सबों का इस्तमाल करके बनाया जाता है इस तरीके इन सबों की खेती की जाती है इसको क्या बोलते हैं कमर्शियल फोनिंग ठीक है चलिए आपको कुछ चीज बता देते हैं और ठीक एक चीज और आपको जहां समयना है छोटा सा जो हम आपको पहला बताये थे कौन सा प्रीमिटिव प्रीमिटिव के बारे में बताये थे इसको अलग अलग जगा यह पुरानी तकनिक है खेती करने यानी नौर्थ इस्ट में इसको क्या बोलते हैं नौर्थ इस्ट में बताएंगे नौर्थ इस्ट की स्कीन कीन स्टेट को बोला जाता है जैसे नौर्थ इस्ट में आता है आसाम आता है नागा लेंड रूनांचर परदेश तिपुरा इन मेघाल है इन सब राज्यों को पिले श्टेट में इसको यानि जो प्रीमिटी सबस्टेंस Mary help CEO क्या बोला जाता है इसको बोला जाता है जोeled से आधी you बोलते हैं और अंडमान निको बार जो दीव सम्भू है उसमें क्या बोल जाता है दीपा तीनों के बारे में आपको समझा दे रहें फिर से जो बेटा अपना इंटेंसिव सबस्टेंस प्रिमिटी सबस्टेंस फार्मिंग है इसमें पुरानी टूल का यूज करते हैं पुरान तब उगा लेते हैं दूसरा इंटेंसिव सबस्टेंस फार्मिंग इसमें थोड़ी नई टेकनीक खाथ वगरे का भी फर्टिलाजर का थोड़ा बहुत प्रियोग करते हैं और जैसे नई जो टेकनीक साथी खेती करने के उन सबको भी यूज करते हैं तिसरा कमर्शियल फार कमर्शियल फार्मिंग में था कमर्शियल फार्मिंग में फीटा इसमें नई टेकनीक का ही यूद करते हैं फट्लाइजर का पेस्ट्रीजज़ त här इन सब का sód तो प्लान्टेशन होता है, बहुत जादा पैसा लागा कर जिसमें पैसा कमाया जाए, तो उस तरीके की खेती को बोलेंगे हम, primitive substance, सोरी, commercial farming, सोरी, सोरी, चलिए, अब आगे हम next देखें, cropping pattern, cropping pattern मतलब क्या होता है, अपनी जो season होते हैं, season, जानते हैं, mainly दो ही type के हम लोग खेती करते हैं, cropping करते हैं, खेती करते हैं, दो ही types के होते हैं, लेकिन है तीन, बताएंगे, एक होता है, रावी, रावी, और दूसरा होता है, खारिफ, और एक होता जायद, जायद, ठीक, तीनों के बारे मताएंगे, अब डोंट और एक दम में, एक चीज़ को हम लोग समझेंगे, रवी, इसमें cropping pattern में हम यही देखते हैं, बता, कि कौन-कौन सी मुख्ये फसले हैं, पहली बात, कब इनने शोन किया जाता है, कब बोया जाता है, और कब हारवेस्ट किया जाता है, ठीक है, और किस-किस इलाके में यह होती है, ठीक, समझ रहा है, क्रॉपिंग पेटर्न में हमको क्या समझ नहां कि कितने तरीके के सीजन्स होते हैं ठीक है खेती के और कब इनको बोया जाता है कब काटा जाता है कौन-कौन से फसले होती है कौन-कौन से स्टेट में या देश में कितने-कितने नम्मर पर है चलिए आगे हम लोग देखते हैं पहला रवी, crops are zoned between अक्टूबर एंद दिसमर, जो अक्टूबर से दिसमर का समय होता है, उसमें बो演 जाती हैं, उनके बीच में, इस पिरिय्ट के बीच में उसको बो演 जाता है, crops are harvested between अप्रेल औन जुन, वो फसले हैं, जो aprile से जून के बीच में काटे जाती है, उनको हम क्या बोलते हैं, रजी फसले, रजी की फसले, एक्जमきます वीट, बारले, मस्टर्ड, चाना, पेस, वीट, मस्टर्ड, ग्राम्प्स, ठेक, इन फसलों को हम क्या बोलते हैं, रजी की फसले, चलिए आगए, खारी की फसले, खारी की फसले क्या होती हैं बेटा, crops are shown at the onset of monsoon, जब monsoon आता है, उसी समय इन समों को लगा जाता है, उनी समय इसको बोया जाता है, crops are harvested and काटा कब जाता है, harvested between September से October, September से October के बीच में काटा जाता है, और अब जानते हैं कि इंडिया में monsoon, बेटा आता कब है, monsoon season का बता है, जुलाई के आसपास आ जाता है, तो उसी समय इन फसलों को लगा जाता है, अब हम अपने हाज देखेंगे क्या कौन-कौन सी फसले हो सकती हैं, पहला rice, दूसरा jute, बाजरा, मैज, मूं, कॉटन, उड़त, ठीक है, सब अगर आपको कुछ हिंदी चाहिए, किसी फसल के नाम के बारे में, तो आप हमको बताईएगा, तीसरी, हमने पड़ी कौन-कौन सी एक रावी की फसल पड़ी, एक खरीब की फसल पड़ी, ठीक, दो फसले पड़ी, अब इसमें जब रावी की फसल में, तो अक्टूबर से दिसमर के बीच में इसको बोया जाता है, और काटा कब जाता है, अप्रेल से जून के बीच में, इन बीच में इनको काट ले जाता है, अप्रेल तक माली जो इसका काट दे गया, अब खरीब की फसल मांसून सीजन में हम जानते हैं, बोते हैं मांसुन सीजन का बाता है लगबग जुलाई में जब जुलाई में इसको बोहेंगे बिटा तो बीच का जो महिना होगा दो महिने का समर वाला उसमें एक फसल बोह जाती है जिसका नाम क्या जायत इस सीजन क्या इन बिट्विन खरीफ एंड रेवी क्रॉप्स और क्या क्या होता है वाटरमेलन कुकंबर और वेजिटेवल अभी जो हम लोगा इस समय का मौसम चल रहा है वो यही वाला है कौन सा जायत का देख रहे होंगे आप लोग वाटरमेलन कुकंबर यह सब अच्छे मात्रा में मिल रहे हैं ठीक है चलिए नेक्स्ट में क्रॉप्स क कौन कौन टाइप्स की अपने पास क्रॉप्स है उन क्रॉप्स के बारे में हमको पढ़ना है ठीक है तो हम लोग आपको बता दिया बता इवन पर कि मेंली मेंली जो क्रॉप्स है अपने पास अभी डिसक्स कर लेते हैं फिर वन बाई वन नेक्स्ट वीडियो में देखेंगे पहली क्रॉप्स पहली को हम भूलेंगे ग्रेण क्रॉप्स इसको हम बोलते हैं बता ग्रेण क्रॉप्स जो क्या-क्या होती है क्या-क्या हो सकती है उन क्रॉप्स को हम देख लेते हैं देखो एक तो होगी राइस एक होगा राइस ठीक दूसरी वीट ग्रेन क्रॉप्स में हम देख रहे हैं में इन क्रॉप्स में ग्रेन क्रॉप्स फिर मेज फिर पल्स फिर इसके बाद मिलेट कौन-कौन सामने पढ़ा राइस पढ़ा, रीट पढ़ा, मैज पढ़ा पल्स पढ़ा यानि दाले पढ़ा और मिलेट्स मिलेट्स क्या होते हैं सब बताएंगे कुर्स ग्रेन वगर्र सब-सब-सब डेटेल में पड़ेंगे हम लोग आगे की वीडीयो में हम लोग देखेंगे अभी हम लोग यहां तक finish करते हैं इस वीडियो को आगे वाली वीडियो हम जल्दी अपलोड करेंगे है अभी main crops तक एक-एक definition इसन जो जो हमने बताया है उसको समझ लिजी समझ कर हमको बताईए ओके थैंक यू